पूरी दुनिया ने योग को धर्म और मजहबों से हटकर के आज स्वीकार किया है। हमारे प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी के अथक प्रयास से पूरी दुनिया में योग दिवस के रूप में मनाया जा रहा है। इस संबंध में हमारे साथ है आज योग के विशेषज्ञ, धनुर्विद्या में पीएचडी, Meditation के विशेषज्ञ डॉक्टर Swami Devvrat Saraswati जी। आज हम बात करेंगे योग से संबंधित। आचार्य देवव्रत जी हमें योग की परिभाषा बताएंगे, योग के इतिहास से संबंधित हमें जानकारी देंगे। स्वामी जी, आज पूरे दुनिया में एक योग दिवस इस समय जो मनाया जा रहा है, उस संबंध में आप योग की क्या परिभाषा है, योग क्या है, आप हमें बताएंगे।
मूल सर्वप्रथम हमें Vedas में मिलता है, यजुर्वेद में आया है, युंजते मन उत युंजते धिय विप्रा विप्रस्य बृहतो मनीषिण। जो मनीषी लोग हैं, योगी लोग हैं, ध्यान वाले जो योगी जन हैं, वो अपने मन को और अपने बुद्धियों को परमात्मा में युक्त करते हैं। उसके बाद में अथर्ववेद में तो स्पष्ट आया है, अष्टा चक्रा नवद्वारा देवानाम पुरअयोध्या। आठ चक्रों वाली, नौ द्वारों वाली ये देवों की नगरी है। और इस देवों की नगरी में एक बहुत प्रकाशित कोश है, जहाँ पर कि आत्मा और परमात्मा का निवास है। योग के सबसे पहले आचार्य हिरण्यगर्भ माने जाते हैं। योग की दो शाखाएं प्राचीन समय से चली आ रही है, सांख्य योग और क्रिया योग। क्रिया योग के सबसे पहले जो आचार्य हैं वो हिरण्यगर्भ मानते हैं और सांख्य योग के आचार्य महर्षि कपिल को मानते हैं। आगे जाकर के योग के चार विभाग हो गए, मंत्र योग, लय योग, हठ योग और राजयोग। मंत्र के द्वारा चित्तवृत्ति निरोध करना, नाम के द्वारा नामी को प्राप्त करने का नाम है मंत्र योग।
लय योग में अनेक विधियां हैं जिनके द्वारा चित्त वृत्ति को लीन करके, विलीन करके और परमात्मा में समाहित करने होता है, उसको लय योग कहते हैं। और है और ठे हठ योग के अंदर सूर्य जो नाड़ी है जिसको पिंगला कहते हैं और चंद्र नाड़ी इड़ा, इन दोनों में प्राण प्रवाहित होता है। उन दोनों से प्राण को सुषुम्ना में प्रवाहित करके सहस्त्रार में पहुंचा देना, इतना उद्देश्य हठ योग का है। और चौथा राजयोग, महर्षि पतंजलि का योग, उसको राजयोग कहते हैं, जिसमें कि चित्तवृत्ति निरोध किया जाता है। और ये भी लिखा है कि मंत्र योग, लय योग, हठ योग, भक्ति योग और जितने भी योग की और प्रकार हैं वो सारे रा-, राजयोग के अंदर ही समाप्त होते हैं। राजयोग मुख्य है। तो उस दृष्टि से महर्षि पतंजलि ने योग की परिभाषा की, योगश्चित्त वृत्ति निरोध, चित्त वृत्तियों का निरोध करने का नाम योग है। वैसे भी योग शब्द युज समाधौ, मन के शांत अवस्था का नाम समाधि है। आत्मा का परमात्मा में निमग्न होना उसको समाधि कहते हैं। वो योग का मूल अर्थ है। बाद के आचार्यों ने अलग-अलग परिभाषाएं की हैं। जैसे स्वयं गीता में योगेश्वर कृष्ण ने कहा, योग है कर्म सुकौशलम, कर्मों को इस प्रकार से करना कि जैसे कि कमल का पत्ता जल में रहते हुए उसे अलिप्त होता है, उसी प्रकार निष्काम भाव से कर्म करना, इसका नाम है योग। परमात्मा को सब कर्मों को समर्पित करके करना, इसका नाम है योग। और दूसरी परिभाषा उन्होंने दी है जो आज के वातावरण में बहुत वैज्ञानिक, समत्वम योग उच्यते। जीवन में सब जगह समत्व, इक्विलिब्रियम, मन में, बुद्धि में और शारीरिक स्तर पर सभी जगह सामंजस्य रहना, इसको योग कहा है, जिसकी आज बहुत बड़ी आवश्यकता है। आज का मानव मानसिक दबाव, तनाव से इतना पीड़ित हो रहा है, उसके लिए योग से बढ़कर के और कोई उपाय नहीं है। उसके पश्चात अलग-अलग दार्शनिकों ने अलग-अलग और परिभाषा की है। उपनिषद कहती है, योगो ही प्रभवाप्ययो, ज्ञान का उदय और अज्ञान का क्षय, इसको योग कहते हैं। और अपने अपने चिंतन से सारी परिभाषाएं मिलकर के एक समग्र चिंतन देती हैं और सारी परिभाषाएं योग चित्तवृत्ति निरोध की ओर को ले जाती हैं। आज ये एक अच्छा प्रयास है भारत के प्रधानमंत्री माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी के प्रयास से, सत्प्रयास से विश्व स्वास्थ्य संगठन ने और संयुक्त राष्ट्र संघ ने सभी ने योग को वैज्ञानिक मान करके इसकी उपयोगिता स्वीकार कर ली है। एक बात का मैं कहना चाहूँगा, योग का संबंध किसी मजहब संप्रदाय से नहीं है। योग स्वयं अपने आप में धर्म है। धर्म का मतलब उन कर्मकांड से नहीं है, जो शाश्वत मूल्य हैं, अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह, तो ये सारे जो योग के यम नियम है ये स्वयं अपने आप में धर्म है। तो योग सार्वभौम है और आज के वातावरण में योग की बहुत बड़ी आवश्यकता है। शारीरिक स्तर पर आसन प्राणायाम करने से मन के जितने भी सिस्टम हैं वो समत्व की स्थिति में आ जाते हैं। जैसे आसनों को लें, आसनों के तीन प्रकार हैं। मुख्य उद्देश्य आसनों का ध्यान का ध्यानात्मक आसन, जैसे कि पद्मासन है, दाहिने पैर को बाएं पर रखते हैं, बाएं को दाहिने पर रखते हैं और बाएं हाथ नीचे और दाहिना ऊपर कमल की जैसी आकृति, आंखें बंद, ध्यान भ्रकुटी में, ये ध्यान का आसन है। ऐसे सिद्ध आसन है, स्वस्तिक आसन है, सुखासन है और भी बहुत से आसन दिए महर्षि पतंजलि ने व्यास भाष्य में दिए हैं। आसनों का दूसरा अभिप्राय जो हठयोग के कारण से प्रचलित हुआ, योगी लोग ध्यान करते करते और जब उनके सिस्टम्स जो हैं वो बाधित होने लगे, कब्ज रहने लगी, रक्त संचार में बाधा रहने लगी, बवासीर होने लगी, पाइल्स होने लगी और पाचन शक्ति कमी होने लगी, तो योग के साधकों ने, मनीषियों ने शरीर को स्वस्थ रखने के लिए और कल्चरल पोजिज शरीर संवर्धन के आसनों का आविष्कार किया। जैसे कि हम सर्वांग आसन को लेते हैं, इसमें पहले लेटना पड़ता है और शरीर को धीरे धीरे 30 अंश, फिर 60 अंश, 90 अंश, फिर कमर को उठाते 120 का कोण, 50 का कोण, हाथों को कमर से सपोर्ट करते हैं और उसमें कुछ समय तक 2 मिनट 4 मिनट तक बने रहते हैं। उसके, क्योंकि ये आसन अस्थमा के लिए, थायराइड ग्लैंड्स की जो विकृतियाँ उनके लिए, महिलाओं के मासिक धर्म संबंधी विकार, पुरुषों के पुरुषत्व संबंधी विकार, उनको ठीक करने के लिए बहुत उपयोगी आसन है। लेकिन इसकी कंडीशन है, स्पॉन्डिलाइटिस वाले नहीं करेंगे, जिनको ब्लड प्रेशर अधिक है वो नहीं करेंगे, और हार्ट पेशेंट्स नहीं करेंगे। तो आसनों के बारे में एक एक चीज़ जानकारी होना ज़रूरी है। छोड़ते समय में इसको पीछे पैरों को लेते हैं और धीरे धीरे छोड़ते हैं। आसनों का सिद्धांत क्या है कि जैसे कि रबर के एक सूत्र को धीरे धीरे खींचेंगे तो वो काफ़ी सीमा तक बढ़ जाता है, झटके से उसको खींचेंगे तो टूट जाएगा। ऐसे ही आसन जो है वो पैसिव कंडीशन में करना पड़ते हैं, मन को शांत करना पड़ता है, तो उससे नर्वस सिस्टम के ऊपर सूदिंग इफेक्ट, शांत प्रभाव पड़ता है। ये आसनों का सिद्धांत है। आसनों का तीसरा जो प्रकार है वो विश्राम के आसन है, जैसे शवासन है, उसमें लेट करके और पैरों को एक फुट फैला फैलाते हैं, एड़िया भीतर को, पंजे बाहर को, हाथ साइड में, और संकल्प शक्ति से मन के शरीर से एक एक भाग को शिथिल करना, रिलैक्स करना है, और अंत में जाकर के अपनी चेतना को परम चेतना में मिला देते हैं, कॉन्शियस को सुपर कॉन्शियस में मिला देते हैं। तो आसन जो है, शवासन शरीर को और सर, मन को बहुत विश्राम देने वाला है, मानसिक तनाव को दूर करने वाला है, ब्लड प्रेशर है, हृदय रोगी है और बहुत सारे विकार हैं, उसको दूर करते हैं। तो उस दृष्टि से आज मैं ये कह सकता हूँ कि आसनों का व्यायाम पूर्ण वैज्ञानिक व्यायाम है, जो कि स्त्री, पुरुष, बालक, वृद्ध सभी के लिए उपयोगी है और जिसके लिए किसी प्रकार के खर्चे की आवश्यकता नहीं पड़ती है। प्रातःकाल एक कारपेट उसको बिछा लिया है और फ्रेश होकर के और आराम से खुली हवा में कर सकते हैं। तो उस दृष्टि से विशेष करके भारत के लोगों के लिए जहाँ पर कि खेलने के इतने बड़े साधन नहीं हैं और विशेष करके महिलाएं जो घर के कामकाज में व्यस्त रहती हैं, उनके लिए योग के आसन, प्राणायाम, ध्यान, मुद्रा, क्रियाएं ये बहुत बहुत उपयोगी हैं और सभी को इस कार्यक्रम से लाभ उठाना चाहिए। सबसे सरल आसन पवन मुक्तासन, इसमें लेट करके और पहले दाहिने पैर को मोड़ते हैं, हाथों से दाहिने पैर के को दबाते हैं, पेट को दबाते हैं, सीने को दबाते हैं और श्वास को बाहर निकाल करके और ठोड़ी घुटने पर लगाते हैं। उसको छोड़ करके फिर बाएं पैर से करते हैं, और उसके पश्चात जब अभ्यास हो जाता है तो दोनों घुटनों को मोड़ करके एक साथ, ये कमर की पीड़ा के लिए बहुत बहुत उपयोगी है। जिनको पुराने से पुरानी कमर की पीड़ा है वो पवन मुक्तासन के सात चक्र और दूसरा भुजंग आसन के सात चक्र करें तो निश्चित रूप से कमर में लाभ होगा। भुजंग आसन में कमर के बल लेट करके दोनों कोहनियाँ मोड़ करके और श्वास को भरते हुए नाभि तक को शरीर को उठाते हैं, आगे नहीं उठाना है। श्वास नॉर्मल बाद में चलता रहेगा। कुछ समय तक स्थिति में बने रहते हैं, उसके पश्चात धीरे धीरे वापस आते हैं। ऐसे सात चक्र इसके करने चाहिए। इसके पश्चात कमर के लिए एक और अच्छा है, विशेष करके महिलाओं के लिए, पुरुषों के मूत्र संबंधी विकारों के लिए शलभासन। पहले अर्ध शलभासन, पैरों को मिलाइए, कमर के साथ हाथ, हथेली ऊपर को, मुट्ठियाँ बंद, श्वास को भरिए। बैकवर्ड बेंडिंग के आसनों में श्वास को भरते हैं। दाहिना पैर उठाइए, पेड़ू तक, पेल्विक रीजन तक उठाइए। थोड़ी देर स्थिति में रह करके धीरे धीरे छोड़िए। अब दूसरी ओर से कीजिए, बाएं पर उठाइए। कुछ समय तक स्थिति में रहने पर धीरे धीरे वापस लेते हैं। अभ्यास होने पर धनुरासन का अभ्यास करते हैं। दोनों घुटने मोड़िए, टखने पकड़िए, श्वास को भरिए, उठिए। पहले घुटने पर उठाएंगे, गर्दन कंधे, श्वास नॉर्मल चलता रहेगा। छोड़ दीजिए। वज्रासन में बैठ जाइए। ये अकेला आसन बहुत महत्वपूर्ण है। जिनको गैस बनती है उनको भोजन के बाद 15-20 मिनट इस आसन में ज़रूर बैठना चाहिए। उससे गैस जो है वो निष्कासित हो जाएगी और भोजन पाचन में बहुत मदद मिलेगी। जिनका भोजन के बाद में पेट फूल जाता है उनके लिए भी अच्छा है। इसी प्रकार जैसे शशांक आसन सरल है, हृदय रोगियों के लिए, पेट के लिए। श्वास को भर के हाथों को ऊपर लीजिए। अब श्वास को बाहर निकालते हुए और हाथों को ज़मीन में लगाइए, माथा लगाइए, शशांक जैसे, शशक जैसी आकृति बनाना। तो ये सरल सरल आसन दिखने में सरल है, लेकिन बहुत प्रभावशाली आसन है। इस विद्या को भली प्रकार से योग्य शिक्षकों के द्वारा और देश देशांतर के अंदर प्रचार प्रसार करना चाहिए। इस योग दिवस पर मैं सभी योग साधकों को, स्वास्थ्य प्रेमियों को भारत की इस अमूल्य धरोहर के लिए शुभकामनाएं देता हूं।